सरकार ने बुद्वार को पेट्रोल में मिलाने के लिए गन्ने से निकाल एथनॉल की कीमतों को एक रुपे 47 पैसे प्रिति लीटर तक बढ़ा दिया है कीमते दिसम्बर से शुरू हो रहे 2021 मार्किटिंग इयर के लिए बढ़ाई गई है सरकार का कैना है कि पेट्रोल में एथनॉल जादा मिलाने से तेल के आयात का बिल कम होगा और इससे गन्ने के किसानों के साथ शूगर मिल को भी फायदा मिलेगा प्रदान मंतरी नेंदर मोदी की अगवाई में आर्थिक मामलों पर कैबिनेट कमेटी CCE ने गन्ने के जूस से निकाले एथनॉल की कीमत को वर्तमान 62.65 प्रती लीटर से बढ़ा कर 63.45 प्रती लीटर कर दिया है कीमत को दिसम्बर 2021 से शुरू होने वाले सप्लाई एर से बढ़ा दिया गया है C हेवी मौलासेस से एथनॉल की कीमत वर्तमान 45 प्रती लीटर से बढ़ा कर 66 प्रती लीटर कर दी गई है سूचना और प्रसारन मंत्री अनुराक ठाकुर ने एक प्रेस कॉनफेरेंस में ये जानकारी दी है तेल मारकेटिंग कमपनिया सरकार द्वारत तयाय की गई कीमत पर एथनॉल को खरीड़ती है अनुराख ठाकूर ने कहा है कि एथनॉल को पेटरोल में मिलाने का आंगड़ा 2021 मारकेटिंग येर दिसंबर जनवरी में 8 फीज़दी पर पहुँच गिया है और अगले साल इसके 10 फीज़दी पर पहुँचने की उमीद है भारत की 2025 तक एथनॉल को पेटरोल में मिलाने के आंगड़े को बढ़ा कर 20 फीज़दी तक पहुचाने की योजना है वही भारती रिजर्फ बैंक, RBI के गवर्णर शक्ति कांत दास ने सरकार के इस फैसले पर कहा है कि केंद सरकार का हाल ही में एकसेस ड्यूटी में कटोती करने का फैसला महंगाई के लिए सकारातमाइक है उन्होंने कहा है कि खादे महंगाई अब काबू में है लेकिन कोर महंगाई में बड़ोतरी जारी है इसके साथ सरकार ने बुद्वार को कॉटन कॉर्परेशन ऑफ इंडिया को 17,408 दशमलग आठ पांच करूर रुपे की कमिटेड प्राइस सपोर्ट को मनजूरी दी है यह सपोर्ट 2014-2015 से 2020-21 के साथ कॉटन सीजन के लिए है यह फैसला आर्थिक मामलू पर कैबिनेट कमेटी में लिया गया है जिसकी अगवाई प्रदान मंतरी नेंदर मोदी ने की है CCE ने कॉटन सीजन अक्टूबर सितंबर 2014-2015 से 2020-21 के दोरान कॉटन के लिए MSP Operations के तहट नुकसान की भरपाई के लिए खर्च को मंजूरी दे दी है View Report, Market Times, TV